कैसे हैं आप सब लोग? आज आपके साथ एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पर बिल्कुल नीट एंट्रेंस एग्जाम से पहले एक छोटा सा इंपॉर्टेंट एक वीडियो मैं आपके साथ करना चाहता हूं। चलिए इसकी शुरुआत करते हैं। एक सिचुएशन लेते हैं। तो सिचुएशन ये है कि स्टूडेंट है और उसने सारी क्लासेस करी हैं। सो, उसने करीब करीब जो भी रीजनेबल हो सकता है सारी क्लासेस अटेंड करी हैं। फिर हम ये कह रहे हैं कि जितने टेस्ट हो सकते हैं उन टेस्ट को भी उसने अटेंड किया है। तीसरी चीज, रीडिंग की भी है। हर एक चीज की उसने प्रॉपरली इंपॉर्टेंट टेक्स्ट बुक से क्या किया हुआ है, हर टेक्स्ट मैटर को क्या किया हुआ है, रीड किया हुआ है। अगर कोई असाइनमेंट मिला पूरी जर्नी के दौरान तो उसको भी करीब करीब हर बार टाइम पर क्या किया है, पूरा किया है। कुछ सेक्रीफाइस किया है, टाइम डिवोट किया है, फ्रेंड्स से, अपने रिश्तेदारों के फंक्शन से टाइम निकाल करके इधर टाइम को इन्वेस्ट किया है। ये सारे काम इस बच्चे ने किए हुए हैं। सो इसका मतलब कि आपको नहीं लगता कि हम एक बहुत अच्छे बच्चे की बात कर रहे हैं? ये एक गुड स्टूडेंट होने की सारी निशानी है। इस बच्चे ने वो सारा काम किया है। अब प्रॉब्लम क्या है कि जस्ट एग्जाम से एक या दो दिन पहले, तीन दिन पहले या एग्जाम के दिन बहुत नर्वसनेस है और बहुत घबराहट हो रही है, एंग्जाइटी हो रही है। इस सब चीजों के करने के बाद भी अगर काफी ज्यादा क्या हो रही है, एंग्जाइटी हो रही है, तो ये जो मैं अगले चार पांच मिनट आपके साथ बात करूंगा ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। बिल्कुल घबराइए नहीं, कुछ नहीं है ये, ये एक फिजियोलॉजिकल रिस्पॉन्स है। पहले तो ये समझिए, फिजियोलॉजी आपकी बॉडी की जो फंक्शनिंग होती है उसको कहते हैं, पैथोलॉजी डिजीज को कहते हैं। हम ये कह रहे हैं कि ये पैथोलॉजिकल नहीं है, ये एक फिजियोलॉजिकल रिस्पॉन्स है। यस, कुछ बच्चों में ये थोड़ा सा हाइटेंड हो गया है और ये मेरे वीडियो का आज का टॉपिक है कि it is just an exam. पहले तो ये समझिए कि ये जो एग्जाम आ रहा है इसको करेक्ट पर्सपेक्टिव में रखिए, आखिरकार केवल एक एग्जाम ही तो है। और ये जो सारी बात मैंने आपको बताई, ये जो नर्वसनेस हो रही है, ये सारी चीजें हो रही हैं, ये, ये इशारा करती है टेस्ट ANXIETY की तरफ। सो आप शायद टेस्ट ANXIETY फेस कर रहे हैं और बिल्कुल चिंता मत कीजिए, करीब चालीस परसेंट तक बच्चों में टेस्ट ANXIETY हो सकती है। सो अगर आप इन चालीस परसेंट बच्चों में, अच्छा देखिए एक और चीज समझिए, इसमें क्या-क्या हो सकता है। अगर हम ये देखें कि इसमें क्या-क्या गड़बड़ हो सकती है, क्या-क्या सिम्टम्स आ सकते हैं। सो टेस्ट ANXIETY एक सिचुएशनल ANXIETY है। सो एक सिचुएशन हो गई आपके सामने, डिमांडिंग सिचुएशन है, एक एग्जाम आ रहा है और इस सिचुएशन में आप इस ANXIETY को क्या कर रहे हैं, फेस कर रहे हैं। इसके कई सारे सिम्टम हो सकते हैं, फिजिकल सिम्टम हो सकते हैं, मेंटल हो सकते हैं, इमोशनल सिम्टम हो सकते हैं। कुछ बच्चों को पसीना आ सकता है, ऐसा लग सकता है कि उल्टी जैसा कुछ फीलिंग हो रही है, पेट में दर्द हो सकता है, दिल की धड़कन बढ़ सकती है, सांस लेने में दिक्कत आ सकती है, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ हो सकती है, सिर में दर्द हो सकता है, चक्कर के जैसा महसूस हो सकता है। ये तो फिजिकल सिम्टम्स हो गए। फिर हमने ये कहा कुछ मेंटल सिम्टम्स हो सकते हैं, अपने ऊपर डाउट आ सकता है, फियर, एक इरैशनल फियर दिमाग में आ सकता है, बहुत स्ट्रेस फील कर सकते हैं, एक फीलिंग आ सकती है होपलेसनेस की, हर चीज में जरा जरा सी चीज में इरिटेबिलिटी हो रही है, ऐसा लग रहा है कि मेरे अंदर किसी चीज की कमी है और कोई छटपटाहट है और आराम से कामनेस नहीं आ पा रही है। इमोशनल, आप डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं बड़ी आसानी से, फोकस नहीं कर पा रहे हैं, दिमाग में नेगेटिव थिंकिंग आ रही है, दूसरे से अपने आप को कंपेयर कर रहे हैं, ऐसा लग रहा है कुछ गड़बड़ होने वाली है, थॉट्स एक तरफ काम नहीं कर रहे हैं, बहुत ज्यादा हौच पौच हो रहे हैं थॉट्स, और मेमोरी क्या हो रही है, पुअर हो रही है। ये जो चीजें हैं, ये जो सिम्टम्स हैं, ये घबराइए नहीं, ये टेस्ट ANXIETY के सिम्टम्स हैं। और जैसा मैंने आपसे कहा कि 40% तक बच्चों में ये गड़बड़ हो सकती है। अब देखिए, सबसे पहले एक पॉजिटिव चीज सुनिए, थोड़ी ANXIETY होना बहुत जरूरी है। जब आपके अंदर ANXIETY है, उसका लेवल थोड़ा सा कम है, तो ये डिजायरेबल है। Now this is very important to understand, it is good to have a little bit of anxiety, क्योंकि ANXIETY में आप जानते हैं आपकी बॉडी में जैसे एड्रेनालिन जिस तरह के हार्मोन रिलीज होते हैं, ब्लड ग्लूकोज लेवल बढ़ता है, आपका लेवल ऑफ अलर्टनेस बढ़ता है। और ऐसा देखा गया है कि थोड़ी सी अगर ANXIETY है तो परफॉर्मेंस बहुत ऑप्टिमम होती है। प्रॉब्लम तब आती है जब ये ANXIETY में ये सिम्टम जरूरत से ज्यादा हो गए और कंट्रोल से बाहर हो रहे हैं, तब हम कहते हैं कि इसका हमें कुछ करना पड़ेगा। So I hope this is now absolutely clear. पहले ही मैंने आपसे कहा कि 40% तक बच्चों में ये हो सकता है। अगर आप इन 40% बच्चों में नहीं है तो इस वीडियो को मत देखिए, एक और इंपैक्टफुल काम कीजिए। और अगर आप इन 40% बच्चों में हैं जो थोड़ा बहुत ये सिम्टम्स को क्या कर रहे हैं, आ, आ, इस टाइम पे फेस कर रहे हैं एंट्रेंस एग्जाम से पहले, तो अगले 3-4 मिनट में मैं आपको कुछ यूजफुल टिप दे सकता हूं। हो सकता है वो नीट एंट्रेंस एग्जाम में, हो सकता है क्या पक्के तौर पे बात है ये कि साइंटिफिकली प्रूव्ड है ये बात कि आपको ये फायदा करेगा। सो चलिए अब देखते हैं कि ये ANXIETY की वजह क्या है, ऐसा क्यों है कि ये टेस्ट ANXIETY हो क्यों रही है। देखिए, पहली वजह तो ये हो सकती है कि देखिए थोड़ी हंसी मजाक की बात करूंगा, लेकिन इसको बात को समझिए, इसको सीरियसनेस में लीजिएगा। पुअर प्रिपरेशन है, पढ़ाई नहीं करी भैया, पढ़ाई ही नहीं करी, अब ANXIETY हो रही है, पता है कि गड़बड़ हो जाएगी एग्जाम में। मैं इस तरह के बच्चों की अभी बात नहीं कर रहा हूं, मैं इस टाइम पर स्पेसिफिकली उन बच्चों की बात कर रहा हूं जो मैंने पहली स्लाइड में आपसे कहा था सारी चीजें टिक करी हैं और उसके बाद भी एक ANXIETY हो रही है। इसकी क्या वजह हो सकती है? इस उन बच्चों के लिए एक और वजह यह हो सकती है कि पास्ट एक्सपीरियंस। तो मैं दोबारा एक डिफरेंट कलर में अब ये केवल उन बच्चों की बात कर रहा हूं जिन्होंने मेहनत करी है और उसके बाद भी ये इस तरह की प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं। पास्ट एक्सपीरियंस की प्रॉब्लम हो सकती है, मतलब ये कि आपने पहले नीट एंट्रेंस एग्जाम दिया और उसमें अच्छा नहीं किया, और इस टाइम पर आपको यह लग रहा है कहीं वैसा ही दोबारा ना हो जाए। मैंने पहले भी एग्जाम दिया था, उस टाइम भी अच्छा नहीं हुआ और इस टाइम भी मैंने जो तैयारी तो की है लेकिन मुझे डर है कहीं वही चीज दोबारा रिपीट ना हो जाए। ये पास्ट एक्सपीरियंस की वजह से आपको क्या हो सकती है, एंग्जाइटी हो सकती है। दूसरी ये है कि आपके ऊपर एक एक्सपेक्टेशन का बोझ है, सो पेरेंटल प्रेशर है। मान लीजिए पेरेंट्स का प्रेशर है, मैं बार बार पेरेंट्स से भी कहता हूं कि आपकी 80% लैंग्वेज जो है वो बोलने से नहीं होती, नॉन वर्बल होती है। आपके जो शरीर के हाव भाव है वो बच्चा बड़ी अच्छी से पहचान लेता है। पीयर प्रेशर है आपके ऊपर और आपने एक अपनी इस एग्जाम को जिंदगी की पूरी वर्थ को बना करके रख दिया है। अब आप ये कह रहे हैं कि यही वो एग्जाम है जो ये प्रूव करेगा कि एम आई वर्दी और नॉट, और आपने इस तरह के एग्जाम की इंपॉर्टेंस अपने दिमाग में जरूरत से ज्यादा बढ़ा दी है, अपने आप से भी बहुत एक्सपेक्टेशन शुरू कर दी है, आपके ऊपर पीयर प्रेशर है, आपका कोई बड़ा भाई बहन सेलेक्ट हुआ हो सकता है, कंपैरिजन हो रहा हो कहीं पर, पेरेंट्स ना चाहते हुए भी हो सकता है आपके ऊपर कोई दबाव डाल रहे हो, और आपने उस छोटी सी चीज को एक कैटास्ट्रोफाइज कर दिया है, इंपेंडिंग डूम की कहानी आपने कर दी है कि यह गड़बड़ हो जाएगी अगर मेरा ये एग्जाम नहीं हुआ तो मेरी वर्थ नहीं है, इसका मतलब मैं एक अच्छा बच्चा नहीं हूं। Now this is something that you must absolutely understand that this is a fallacy. ये चीज, ये थिंकिंग बिल्कुल ही गलत है। आ, मेरी पहली स्लाइड देखिए, after all it is just an exam, ये आपकी जिंदगी की वर्थ को डिसाइड नहीं करता। ये बात मैं आपसे 50 बार कर चुका हूं, एक बार फिर कर रहा हूं, जितनी जल्दी आप इस बात को समझ जाएंगे उतना अच्छा होगा। तीसरा एक और चीज होती है, इसको देखिए, एक ये बड़ी अजीब सी सिचुएशन होती है। कई बारी बच्चा ये सोचता है कि मेरे साथ कुछ अच्छा नहीं हो रहा। सो अल्केमिस्ट में एक जगह जो है पाउलो सीलो लिखते हैं कि जिंदगी का सबसे बड़ा झूठ ये है कि हम जिंदगी में कभी-कभी ये सोचने लगते हैं कि हमारे साथ जो हो रहा है वो हमारे कंट्रोल के बाहर है और हम लक से चल रहे हैं। सो लक खराब है या लक अच्छा है, अगर मेरे साथ कुछ अच्छा होगा तो मेरे लक की वजह से होगा, वो मैं अच्छा नहीं कर रहा हूं, वो मेरी वजह से नहीं हो सकता। ये जिंदगी में कभी-कभी ये मौके आते हैं और उन्होंने कहा कि this is the world's greatest lie, ये इस दुनिया का सबसे बड़ा झूठ है। सब कुछ आपके कंट्रोल में है, सबका एक कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप होता है। और सबसे बड़ी डिस्कवरी इस मैनकाइंड की यही है कि आप इस माइंड को प्रॉपरली ट्रेन कर सकते हैं और आने वाले रिजल्ट को उन, उन एक्टिविटीज को करके जो इंपैक्टफुल है और वो, वो जिनको आप इन्फ्लुएंस कर सकते हैं, आप आगे आने वाले, आप आगे आने वाले किसी भी रिजल्ट को बड़ी आसानी से चेंज कर सकते हैं। इस चीज को इंपोस्टर सिंड्रोम कहते हैं। अपने ऊपर ही बिलीफ नहीं है, ऐसा लग रहा है कि ये जो है, जो कुछ अगर मेरे साथ ठीक हुआ तो लक की वजह से होगा, नहीं तो नहीं होगा। Fear of failure, fear of failure एक बहुत बड़ा फेलियर, एक, एक बहुत बड़ा डर होता है। एक चौथा कारण और लिख रहा हूं, हालांकि मैं इसके बारे में बात कर चुका हूं, वो हो गया फियर ऑफ फेलियर। सो मैंने आपको कारण बताए, मैंने आपको कारण बताए, हम इसकी साइंस समझने की कोशिश कर रहे हैं कि यह टेस्ट एंजाइटी किस वजह से होती है। अब देखिए यहां पर अब इतनी बात करने के बाद में अब देखना यह है कि इसका करें क्या। चलिए हो गई, हम उनचालीस परसेंट में हमें थोड़ी बहुत टेस्ट, टेस्ट एंजाइटी है। देखिए किसी में भी सारे सिम्टम नहीं मिलेंगे, थोड़े थोड़े सिम्टम मिलेंगे, थोड़ा ये ज्यादा होगा, थोड़ा फिजिकल ज्यादा होगा, किसी में थोड़ा इमोशनल ज्यादा होगा। ये तो मैंने आपको एक लिस्ट दी थी और मैंने आपसे कहा कि आपको ऐसा लग रहा है कि जरूरत से ज्यादा थोड़ी सी एंजाइटी हो रही है, तो अब मैं आपको यह बता रहा हूं कि इसका करें क्या। सबसे पहले, सबसे पहली चीज यह है कि आप अपने आप को एक्सप्रेस कीजिए, अपने अंदर मत रखिए इस चीज को। और एक्सप्रेस करने का सबसे बढ़िया तरीका यह है जर्नल। सो आप, आपके पास एक कॉपी होनी चाहिए, एक पेन होना चाहिए। ये बात मैं आपको कई बार बता चुका हूं, जिंदगी में अगर आपने कुछ चीजों को नहीं लिखा तो वो चीजें इंपॉर्टेंस अपनी गेन नहीं कर पाएंगी। आप लिखिए, अपने, अपने फियर को कन्फ्रंट कीजिए, आप लिखिए ये मेरे साथ क्यों हो रहा है, क्या मेरे को रियलिटी में क्या चीज है वो जो मुझे डरा रही है, ये अपने अंदर नहीं रख करके इसको आप लिख लीजिए। एक बार कॉपी पेन उठाइए, उसको लिखिए कि मेरा नंबर वन फियर ये है, नंबर दो फियर ये है, नंबर तीन फियर ये है, इसका कॉज ये है। आप, क्योंकि हर एक जना अलग होगा, आप ये काम खुद कीजिए और एक जर्नल रखिए और उसको लिख लीजिए, उसको लिख लीजिए, क्योंकि यहां से फिर कहानी शुरू होती है। लिखने के बाद में सारी कहानी शुरू होती है। मान लीजिए आपने ये लिखा कि, से फॉर एग्जाम्पल आपने ये लिखा कि मेरा पिछली बार सिलेक्शन नहीं हुआ था, वो जो मैंने आपको कॉज बताया उस वजह से आपको डर लग रहा है कि कहीं ये बात दोबारा ना हो जाए। तो जब आपने ये बात लिख ली तो अब आप इस फियर को कन्फ्रंट कीजिए। अब आप ये देखिए कि ये फियर कितना रियल है, कितना इमेजिनरी है। क्या आपने पिछली बार के बाद में बिल्कुल भी तैयारी नहीं की है? आपका आंसर आएगा नहीं, मैंने बहुत तैयारी की है। सो रिजल्ट पिछली वाली से बेहतर होगा। पहली बार जब मैंने एग्जाम दिया मैं मेंटली प्रिपेयर नहीं था, हो सकता है आप बारहवीं के एग्जाम में बिजी हो, हो सकता है कोई हेल्थ इशू हो गया हो, हो सकता है आपने प्रॉपर तरीके से इस बात के महत्व नहीं समझा हो कि टाइम लगाने से ही सब्जेक्ट की नॉलेज आती है, लेकिन इस बार आपने उन कमियों को पूरा किया है। अगर आपने उन कमियों को पूरा किया और लिखा है तो आपका दिमाग बहुत लॉजिकली सोचता है, उसको समझ में आ जाएगा कि नहीं ये कुछ भी नहीं है, ऐसा कुछ भी होने वाला नहीं है। वो फियर की जो आपकी जो बेसिकली जो फियर की जो आपको घबराहट हो रही है, जो फियर की जो इंपेंडिंग डूम की आपके अंदर जो एक टेंडेंसी होती चली जा रही है, वो खत्म हो जाएगी। आप देखेंगे this is a very very powerful tool, very very powerful tool.
नेपोलियन बोनापार्ट के बारे में एक बात ये कहते हैं कि जब उनको रात में नींद नहीं आती थी मान लीजिए, तो वो क्या करते थे, एक जर्नल में अपनी सारी प्रॉब्लम्स लिखते थे। सो वो अपने एक जर्नल में सारी प्रॉब्लम्स लिखते थे, उस जर्नल को बंद करते थे और उसे कप बोर्ड में सेरिमोनियली बंद कर देते थे कि देखो अब इसको बाद में देखेंगे, इसको बाद में देखेंगे। और जब वो लेटते थे उस टाइम भी अगर उनका दिमाग रेस कर रहा है इधर उधर, कुछ थॉट्स आ रहे हैं, तो वो ऐसा एक बिहेव करते थे, ऐसा इमेजिन करते थे कि ये मेरे दिमाग में थॉट्स आ रहे हैं, इनको मैंने लिखा अपने जर्नल में और उस जर्नल को मैंने बंद कर दिया, किसके अंदर, एक, एक कप बोर्ड के अंदर बंद कर दिया। और बड़ी आसानी से उन्होंने लिखा है कि वो उनको बड़ी आसानी से इस तरह से नींद आ जाती थी। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि चीजों को पर्सपेक्टिव में रखिए, अपना पर्सपेक्टिव ठीक कीजिए बेटे। सो, सबसे बड़ी चीज ये है, पर्सपेक्टिव ठीक कीजिए, रियल है कि इमेजिनरी फियर है। और अब हमने ये कहा कि आपने इतना काम किया है, इसको आप लिखेंगे तो क्या वजह है कि ये फेलियर होगा, किसी कीमत पर नहीं होगा। ये बात अपने मन से बार-बार कहिए। सो पर्सपेक्टिव में रखिए। दूसरा राइट पर्सपेक्टिव ये रखिए कि ये एक एग्जाम है, इस एग्जाम की वर्थ समझने की कोशिश कीजिए। आज से 15-20 साल पहले बहुत से लोगों ने मेडिकल एंट्रेंस हो सकता है ना निकाला हो, पर जिंदगी में वो आज बहुत सक्सेसफुल हो सकते हैं। ऐसे लोगों को आप जरूर जानते होंगे। So it is not necessary कि एक ही पर्टिकुलर एग्जाम जो है वो जिंदगी की वर्थ को डिसाइड करता है। चीजों को करेक्ट पर्सपेक्टिव में रखने की कोशिश कीजिए। जब आप किसी चीज को करेक्ट पर्सपेक्टिव में रखते हैं, जब आप स्पेड को स्पेड कहते हैं, कॉलिंग स्पेड अ स्पेड, तो एंग्जाइटी कम होती है। इस बात को हमेशा याद रखिएगा, ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है। तीसरी चीज मैं ये कह रहा हूं कि आप अपना एटीट्यूड चेंज कीजिए। Now what does it mean? It means कि मुझे कुछ शब्द नहीं बोलने हैं, मुझे कुछ शब्द बोलने ही नहीं है, मुझे अपने नेगेटिव थॉट्स को रिप्लेस करना है पॉजिटिव थॉट्स से। सो, यहां पर मैं आपको एक बहुत पॉजिटिव चीज बता रहा हूं। केवल मैं ये नहीं कह रहा हूं कि नेगेटिव चीजें नहीं सोचनी है, मैं आपसे ये कह रहा हूं कि आपको पॉजिटिव थिंकिंग करनी है। I can do it, I have worked very hard, it will provide me the result. मैंने वो सारे काम किए हैं जिसकी वजह से सिलेक्शन होता है और कोई वजह नहीं है कि मैं सेलेक्ट ना हूं। कभी ये नहीं सोचना है मैं ये कहीं मेरी कमी तो नहीं रह गई, ये तो नहीं हो गया, वो तो नहीं हो गया। ये जो नेगेटिव थॉट्स हैं इनकी जगह आपको रीइंफोर्स करने हैं पॉजिटिव थॉट। केवल नेगेटिव थॉट हटाने नहीं है, उसकी जगह दिमाग में पॉजिटिव थॉट्स को भरना है। और एक और चीज देखिए, नंबर फोर, नंबर फोर, इस चीज को यह समझिए, जैसे मैंने आपसे कहा कि वो जो फियर है उसको रैशनलाइज कीजिए, उसको रैशनलाइज कीजिए। मेरा कहने का मतलब यह है कि वर्स्ट केस सिनेरियो सोचिए क्या है, वर्स्ट केस सिनेरियो क्या हो सकता है, और वर्स्ट केस सिनेरियो के आगे लिख के देखिए कि भैया तो क्या हो गया, सो what, so what. कुंभ का मेला है क्या, एक ही बार होगा?
जिंदगी में आगे 70-80 साल डिसाइड होने के लिए अगर मेरे को मान लीजिए एक आध बार फेलियर अगर होना भी पड़ा तो ऐसा कौन आदमी है जिसकी जिंदगी में कभी फेलियर नहीं आया? सो, ऐसा कोई भी नहीं है इस दुनिया में। आप एक भी आदमी नहीं बता सकते जिसने जिंदगी में खाली सक्सेस ही सक्सेस देखी हो। बड़े से बड़े बिजनेसमैन, बड़े से बड़े लीडर की ऑटोबायोग्राफी देख लीजिए, उनमें शायद फेलियर ज्यादा है, सक्सेस कम है, लेकिन उन्होंने फेलियर से हार नहीं मानी, फेलियर को करेक्ट पर्सपेक्टिव में रखा और फिर उसके बाद में उसकी तह तक जाकर के ये समझ के कि ये क्यों हुआ, उन्होंने उसको दूर करने की कोशिश करी और इस वजह से वो, वो सक्सेसफुल हुए। अब्राहम लिंकन के बारे में कभी जरूर पढ़िए, कितने इलेक्शंस हारे, उनकी जिंदगी में कितनी प्रॉब्लम्स आई, फाइनेंशियल से लेकर के अपनी जो फैमिली प्रॉब्लम्स है उन तक लेकर के कितनी प्रॉब्लम्स आई, और वो फिर किस तरह से यूएस के जो प्रेसिडेंट हैं, कितने एक महान व्यक्ति रहे हैं। ऐसा आपको मैंने एक एग्जाम्पल दिया, आप किसी की भी ऑटोबायोग्राफी उठा लीजिए, आप एक भी आदमी ऐसा नहीं ढूंढ पाएंगे जिसकी जिंदगी में फेलियर ना आया हो और केवल और केवल सक्सेस ही सक्सेस आई हो। सो ये चीज याद रखिए, वर्स्ट केस सिनेरियो मैंने किया। अब इस वर्स्ट केस सिनेरियो के बाद में आपने ये कहा कि इसको एवर्ट करने के लिए मैं क्या कर सकता हूं, ये दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कि ये चीज इतनी खराब ना हो, इसके लिए मैं क्या कर सकता हूं। और अब आपका दिमाग नेगेटिव की तरफ पॉजिटिव सोचने लगेगा। अब आपका दिमाग दूसरी तरफ आपने डाल दिया, अब आप प्रॉब्लम सॉल्व करने पर आ गए, अब आप प्रॉब्लम की तरफ नहीं देख रहे, प्रॉब्लम के सॉल्यूशन की तरफ देख रहे हैं। इमीडिएटली आपका टेम्परामेंट, एटीट्यूड और जिंदगी की तरफ नजरिया ब-, ब-, बदल जाएगा। बहुत बार मैं आपको बताता हूं, जॉन लेनन की एक बात बताता हूं। जब वो पांचवी क्लास में थे तो आप देखेंगे गूगल पर जाके देखिए जॉन लेनन कोट्स में, तो जब वो पांचवी क्लास में थे तो उन्हें एक असाइनमेंट मिला, तो उन्होंने पूछा कि जब आप जिंदगी में बड़े होंगे तो क्या करना चाहते हैं, तो उन्होंने नीचे लिखा I want to be happy. So teacher ने नोट डाल दिया कि प्रोबेबली आपने असाइनमेंट समझा नहीं है। उन्होंने उसके नीचे एक नोट डाल दिया, प्रोबेबली आपने लाइफ नहीं समझी है। अल्टीमेटली लाइफ का मकसद है हैप्पी रहना। So happiness is what is the aim of the life. And an exam, जैसा मैं बार बार आपसे कह रहा हूं, is not worth, is not, is not deciding कि आप अच्छे हैं कि नहीं हैं। ये जिंदगी में बहुत देर में बहुत कुछ चीजें डिसाइड होती हैं। आप पीछे मुड़ के देखेंगे, आप हंसेंगे कि मैं बिना बात के किसी चीज के ऊपर इतना ज्यादा परेशान हो रहा था। एक तो ये बात आपको समझ में आ गई। और प्लीज ट्राई टू रिमेंबर, इसको अवॉइड करने के जैसे ही आप तरीके ढूंढते हैं, जैसा मैंने आपको बताया, माइंड जो है वो आपका, आपका पॉजिटिव तरफ जाएगा। और पांचवी चीज, बार बार मैं ये कह रहा हूं, माइंडफुलनेस को प्रैक्टिस कीजिए। माइंडफुलनेस को प्रैक्टिस कीजिए। इसका मतलब यह है कि आप अपने आप को थोड़ा सा स्लो कीजिए। जब दिमाग इधर उधर दौड़ने लगता है तो अपना दिमाग अपने ब्रेथ को कंट्रोल करने पे लगाइए, अपने आसपास की चीज को थोड़ा सा ध्यान से देखने की कोशिश कीजिए। जो आप खाना खा रहे हैं उसमें देखिए कि मटर का स्वाद कैसा है, पनीर का स्वाद कैसा है, रोटी का स्वाद कैसा है। Just try to, just try to be aware of your surrounding. और जैसे ही आप ये माइंडफुलनेस, ये ब्रेथ कंट्रोलिंग काम करना शुरू करते हैं, हमने इस पे कई बारी बात करी है, आप ये देखेंगे आपकी AXIETY कम हो जाएगी। आप कुछ ही सेकंड्स में एग्जाम में भी इस काम को बड़ी आसानी से कर सकते हैं। एग्जाम के बीच में अगर एंजाइटी हो जाए तो अपने को स्लो डाउन करके दो तीन सेकंड के लिए, दो तीन मिनट के लिए, दो तीन बार के लिए अपने ब्रेथ को कंट्रोल करने की कोशिश कीजिए, अपनी सराउंडिंग्स को देखने की कोशिश कीजिए, एक मिनट के लिए पेपर को छोड़िए, आराम से रिलैक्स कीजिए, अपने थॉट को वापस पेपर में लाइए। It's a very proven, very powerful technique to overcome anxiety. ये आपको जरूर फायदा करेगी। एक और चीज, फाइनल चीज ये है कि मान लीजिए नींद नहीं आ रही है। सो कई बारी एक कुछ बच्चे मेरे पास फोन करते हैं, सर नींद नहीं आ रही है। सो मैं ये कहता हूं सोचना छोड़ दो, कोई बात नहीं, नहीं आ रही है, बिल्कुल कोई चिंता की बात नहीं है कि जी किसी ने कहा है कि नौ घंटे सोना बहुत ज़्यादा जरूरी है, बिल्कुल सही बात है, सात से नौ घंटे आपको नींद आनी चाहिए, बड़ी अच्छी बात है, इट इज़ डिजायरेबल. अगर आप सात से नौ घंटे सो पा रहे हैं बड़ी अच्छी बात है, पर अगर आप इतना नहीं सो पा रहे हैं, चार पांच घंटे भी सो पा रहे हैं, एनफ, इट इज एनफ. आपकी बॉडी का जो फिजियोलॉजिकल रिस्पॉन्स है कुछ दिक्कत नहीं आने देगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। बस आप ये मत सोचना शुरू कर दीजिए नींद नहीं आ रही, नींद नहीं आ रही, क्योंकि जैसे ही आप ये सोचना शुरू करेंगे बेड में लेटे लेटे कि मुझे नींद नहीं आ रही, नींद नहीं आ रही, तो ये एक तरह का पॉजिटिव फीडबैक या विशियस सर्कल बनेगा और नींद नहीं आएगी आपको। सो अगर आपको नींद नहीं आ रही है कोई बात नहीं, आप कहिए कोई बात नहीं, नींद नहीं आ रही, थोड़ी देर में आ जाएगी, और उठिए बेड से और किसी चेयर पे जाके बैठिए और कुछ पढ़ना शुरू कर दीजिए। ये पढ़ना फिजिक्स केमिस्ट्री बायो नहीं होना चाहिए, आप कोई भी और कोई चीज पढ़नी शुरू कर दीजिए जो बहुत इंटरेस्टिंग ना हो। ऐसा ना करें कि डिटेक्टिव नॉवल, नॉवल पढ़ना शुरू कर दें, जो बोरिंग सी चीज आपको लगती है अपने सब्जेक्ट के अलावा, उसको आप पढ़ने की कोशिश कीजिए, थोड़ी देर में डेफिनेटली नींद आ जाएगी। अगर आप तीन चार पांच घंटे भी सो रहे हैं तो बहुत शॉर्ट टर्म चीजें हैं, कुछ भी ऐसी दिक्कत नहीं होने वाली है। जितना आप सोचेंगे नींद के बारे में उतनी नींद दूर भागेगी। मुझे उम्मीद है आज जो मैंने आपसे वीडियो किया ये आप में से कुछ बच्चों को जरूर मदद करेगा। Best of luck for your entrance examination. Go in a positive framework of mind. आपने बहुत मेहनत करी है एंड आफ्टर ऑल फिर मैं आपसे बार बार कह रहा हूं, please remember this, it is just an exam. इसको पर्सपेक्टिव में रखिए, एक एग्जाम ही तो है, केवल एक एग्जाम ही तो है, ये पूरी जिंदगी की वर्थ डिसाइड नहीं करता है। Thank you so much.